जोहार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है JK STUDY चैनल में। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो पहला क्लास हमने ले लिया है, वो है नागपुरी का। तो आप लोग वहाँ भी जाके ये क्लास करने के बाद वहाँ भी जाके आप लोग देख सकते हैं। और जो जो लोग नागपुरी का क्लास चाहते हैं फ्री में, तो आप लोग JK STUDY चैनल पर जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो आज के क्लास को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और आज हम लोग देखेंगे साहित्य व साहित्यकार के अगले भाग में, और वो है आज हम लोग देखेंगे मुंडारी साहित्य से संबंधित प्रश्न और आंसर को, ठीक है। तो बिना किसी देरी के आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो आप सभी को जानते हैं कि झारखंड की ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण जनजाति है मुंडा जनजाति, और ये झारखंड की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है, ठीक है। Third largest population in Jharkhand, ठीक है। तो झारखंड में सब तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है मुंडारी जनजाति, और इसकी भाषा भी होती है मुंडारी, और इसकी लिपि भी होती है मुंडारी, ठीक है। तो इन बातों को आप सबों को याद रखना है, ठीक है। तो आज के क्लास को शुरू करते हैं। आपके समक्ष है पहला क्वेश्चन, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, इतना ठीक रहेगा शायद, एक मिनट। पहला क्वेश्चन, मुंडारी प्राइमर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ये एक पुस्तक है, मुंडारी पुस्तक है, वो पुस्तक के नाम, नाम है मुंडारी प्राइमर। तो इसके राइटर कौन है ये पूछा गया है। तो जेसी व्हीटली है, जेम्स कूपर है, या ए नोट्रोट है, या ए सी रॉय है। तो इसका सही जवाब है option number A, J C Whitley, ठीक है। तो जेसी व्हीटली है। तो थोड़ा हम लोग इस पुस्तक के बारे में भी हम लोग जानते हैं कि ये जो पुस्तक है, ये जो पुस्तक है वो जनजाति में, ठीक है, साहित्य के क्षेत्र में प्रथम पुस्तक है, ठीक है, प्रथम पुस्तक है, प्रथम पुस्तक है। और ये जो साहित्य जो है वो लिखित रूप में भी पहला है, ठीक है, साहित्य के क्षेत्र में। लेकिन ये जो पुस्तक है, ये पुस्तक में जो कहानी दी गई है, लिखी गई है, रचना है, वो पहले मौखिक रूप पे मौजूद थी, पहले मौखिक रूप में ही ये था, ठीक है, ये पुस्तक मौखिक रूप में था पहले। लेकिन अब हम लोग ये जानते हैं कि ये जो राइटर हैं जे सी व्हीटली जो है, तो वे सबसे पहले 1869 में कलकत्ता आए थे, भारत में उनका प्रवेश हुआ था। 1896 में वे सबसे पहले भारत आए थे, ठीक है। और वे लोग जब छोटा नागपुर जब प्रवेश किए, छोटा नागपुर में आए हुए धर्म प्रचार के लिए, सेवा कार्य के लिए, तो उन्हें जो यहाँ पे एक कलीसिया है छोटा नागपुर डायसिस करके, ठीक है, छोटा नागपुर डायसिस, छोटा नागपुर डायसिस जो आजकल वर्तमान में CNI church के अंतर्गत में है। CNI church है ना, आप लोग सभी कोई जानते ही होंगे, आशा करते हैं। यही चर्च पहले एंग्लिकन चर्च कहलाता था, ठीक है, एंग्लिकन चर्च, तो एंग्लिकन चर्च कहलाता था। तो ये जो विटली जो साहब है, विटली जो साहब है, उन्हें 1890 में छोटा नागपुर का प्रथम बिशप भी बनाया गया था, प्रथम बिशप भी थे छोटा नागपुर डायसिस के। तो ये क्वेश्चन भी आप सबों को आ सकता है, ठीक है। और अगर ये मुंडारी का प्राइमर के बारे में पूछा जाता है कि इसकी रचना कब हुई थी, तो इसकी रचना जो हुई थी आपका 1879 ईस्वी में की गई थी, ठीक है। इन बातों को आपको याद रखना है। ये प्रथम साहित्य है जनजाति क्षेत्र का, और ये पहले मौखिक रूप में था, जिसको लिखित रूप में जेसी विटली ने लिखित रूप में प्रस्तुत किया, और वे कलकत्ता में सबसे पहले भारत आए थे, ठीक है। और उन्हें 1890 ईस्वी में छोटा नागपुर डायसिस का उन्हें प्रथम बिशप चुना गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। निम्न में से किसने प्रथम मुंडारी व्याकरण की रचना की है? किसने की है प्रथम मुंडारी का व्याकरण की? ए नेट्रोट ने, स्वर्णलता प्रसाद ने, डब्ल्यू जी आर्चर ने या कुक वाल्टर ने? तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब होगा option number A, A Nortrat, ठीक है। तो इन्हीं के द्वारा मुंडारी का व्याकरण का आ, रचना किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं। हम अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्न में से क्वेश्चन में थोड़ा मिस्टेक हो गया है। निम्न में से, निम्न में से, ठीक है, निम्न में से कौन सी ए सी रॉय की रचना है? निम्न में से कौन सी ए सी रॉय की रचना है, ये पूछा गया है। ऑप्शन देखेंगे, बज रही बांसुरी, Mundas the Mundas and their country, Mundas history या मुंडाज स्ट्रगल। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए सी रॉय, एस सी रॉय का जो रचना है वो है option number B, Mundas and their country. ठीक है, तो इसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा जानकारी जान लेते हैं कि ये जो इसके राइटर है ए सी रॉय, तो इसका जो पूरा नाम है, इसका पूरा नाम है ए सी रॉय का शरत चंद्र, शरत चंद्र रॉय। ठीक है, शरत चंद्र रॉय इसका पूरा नाम है। और उन्होंने ये जो पुस्तक है उसकी रचना कब की थी? तो उसकी रचना की थी 1912 ईस्वी में। आपको ये क्वेश्चन <coughs> माफ कीजिएगा, 1912 में किया था और ये क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। ठीक है, और लेकिन ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये जो पुस्तक जो है मुंडाज एंड their country, उसका जो हिंदी अनुवाद हुआ है, ठीक है, हिंदी अनुवाद, इसका पुस्तक जो है वो हिंदी में भी अनुवाद किया गया है, तो वो पुस्तक का नाम क्या है? तो वो पुस्तक का आपका नाम पूछ सकता है। जो पुस्तक का आपका नाम है आदिम मुंडा। ठीक है, आदिम मुंडा और उनका प्रदेश। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको पूछ सकता है, तो इसलिए इन बातों को आपको याद रखना है। इनका पूरा नाम भी पूछ सकता है, ये कब प्रकाशित हुआ ये भी पूछ सकता है। ठीक है, ये तो समझ में आ गया आप सबों को। अगला क्वेश्चन, आशा करते हैं आप लोगों को दिख रहा होगा। अगला क्वेश्चन है, इंसाइक्लोपीडिया मुंडारिका के लेखक कौन है? इंसाइक्लोपीडिया के मुंडारिका के राइटर कौन है? जे हॉपमैन है, जे सी विटली है, या जेम्स डाल्टन है, या केविन पीटरसन है? तो इसका सही जवाब है इंसाइक्लोपीडिया के जो है राइटर, उनका नाम है जे होपमैन। ठीक है, और जो जे होपमैन है उनके बारे में हम लोग थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। ये जो जे होपमैन है उसका झारखंड में एक अहम योगदान भी रहा है झारखंड को सुरक्षित करने के लिए। तो लेकिन आजकल कई अफवाह भी फैल चुका है कि ये सही नहीं थे, लेकिन जो झारखंड के लिए जो उन्होंने किया है वो एक बहुत ही बड़ा योगदान कह सकते हैं झारखंड की ज़मीन को, झारखंड की जनजाति ज़मीन को बचाने के लिए। आप सभी को जानते हैं, जैसा आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो 1908 में एक एक्ट आया था, ठीक है। उन्नीस सौ एक्ट सी, उन्नीस सौ आठ में एक एक्ट आया था जिसको हम लोग कहते हैं CNT act, आप लोग सभी को जानते हैं। तो इन्हीं के बदौलत ये जो CNT act है आया था, इन्हीं ने ये कार्य किया था, CNT act लाने का काम किया था, ठीक है। इन्हीं के बदौलत झारखंड का छोटा नागपुर क्षेत्र का जो प्रॉपर्टी है, ज़मीन है, वो बाहरी लोगों के, लोगों को हड़पने से ये बचाने का उन्होंने बहुत ही बड़ा काम किया था, ठीक है। तो उसके बारे में थोड़ा और जानकारी ले लेते हैं। तो उनका जो नाम है, जो पूरा नाम अगर पूछा जाए, जे हॉफमैन का पूरा नाम क्या है, तो उसका पूरा नाम है जॉन, ठीक है, जॉन बैप्टिस्ट, ठीक है, जॉन बैप्टिस्ट हॉफमैन, ठीक है, हॉफमैन, ठीक है। ये क्वेश्चन में आ सकता है। और इसका जो जन्म है हुआ था, उनका जन्म हुआ था 21 जून 1857 को हुआ था, ठीक है। और इसका मृत्यु के बारे में अगर पूछा जाता है तो इसका मृत्यु हुआ था उन्नीस, नाइनटीन नवंबर, ठीक है, नाइनटीन नवंबर 1928 को हुआ था। जो इसकी जो मृत्यु हुई थी वो हुआ था बिरसा मुंडा के आक्रमण से, ठीक है, उसको बिरसा मुंडा ने मारा था, ठीक है, इस पुरोहित को। और ये फादर थे, फादर थे, ठीक है, ये एक फादर थे, ठीक है, रोमन कैथोलिक चर्च के, आरसी चर्च आप लोग सभी को जानते हैं, आरसी चर्च के ये एक फादर थे जो आपका मुढ़ू में ये स्थित है, मुढ़ू में वे थे, ठीक है। एक सर्वदा करके एक जगह है मुढ़ू में, सर्वदा, सर्वदा करके एक जगह है, वहीं के ये फादर थे, जहाँ पे 1928 में बिरसा मुंडू, मुंडा के द्वारा उनकी हत्या की गई थी, ठीक है। इतना समझ में आ गया है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पीके मित्रा की पुस्तक है? पीके मित्रा एक राइटर है, तो उसकी पुस्तक का नाम क्या है ये पूछा गया है। मुंडाज एंड their history है, मुंडाज हिस्ट्री है, मुंडारी का पोकटेल है, या इनमें से कोई नहीं। तो ये तो होगा नहीं, ये हमने देख चुका है। तो इसके राइटर है ए सी रॉय है, है ना, आप लोग देख चुके हैं। तो इसके ये कौन है, इसके रचना का नाम क्या है ये पूछा है। तो ये रचना का नाम है option number C, Mundari folktale, ठीक है, मुंडारी पोकटेल।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, बिरसा भगवान नाटक के रचनाकार कौन है? रचनाकार का नाम बताना। ये एक नाटक का नाम है भगवान बिरसा। सुखदेव बरदियार, जगदीश त्रिगुनायत, स्वर्णलता प्रसाद या एस सी रॉय। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, सुखदेव बरदियार। ठीक है, ये चीज़ आप लोगों को याद रखना है। ये एक रचना का नाम, रचना जो है ये एक क्या है, नाटक है। ये भी आप लोगों को याद रखना है। पूछा जा सकता है कि ये जो है बिरसा भगवान वो किस प्रकार का रचना है, ये भी पूछा जा सकता है आप सबों को। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7, मुंडारी इंग्लिश शब्दकोश मतलब मुंडारी इंग्लिश डिक्शनरी। ठीक है, डिक्शनरी के लेखक कौन है, मतलब ये जो डिक्शनरी का निर्माण है किसके द्वारा कराया गया? जेम्स फिलिप्स के द्वारा, मणिंद्र भूषण बादुड़ी के द्वारा, डब्ल्यू जी आर्चर के द्वारा या जे डी स्मिथ के द्वारा। तो इस किसकी, किसके द्वारा किया गया है मुंडारी का रचना का? ये जो डिक्शनरी है उसका रचना किसने किया है? तो इसका रचना किया है ऑप्शन नंबर बी मणिंद्र भूषण बादुड़ी। ठीक है, इतना समझ में आ गया, इसका सही जवाब क्या होगा। और ये जो मुंडारी का डिक्शनरी है, मुंडारी का इंग्लिश डिक्शनरी है, इसका प्रकाशन किया गया था 1931 में। ठीक है, 1931 में। ये बातों को आपको याद रखना है और ठीक है, इन बातों को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी जगदीश त्रिगुनायत की रचना है? इसकी रचना कौन है आपसे पूछा है। चंगा दुरंग है, सोसो बोंगा है, बांगो है या सेलेद है, कौन है इसका रचना? तो इसका जो रचना है ऑप्शन नंबर बी है, सोसो बोंगा। ठीक है, सोसो बोंगा की रचना इन्होंने ही की है। ठीक है, याद रखना है, ये भी पूछा जा सकता है ये कौन सी भाषा से संबंधित है, तो वो है मुंडारी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, रामदयाल मुंडा, आप सभी को जानते हैं, ये बहुत ही प्रसिद्ध नाम है झारखंड में साहित्य के क्षेत्र में स्पेशली। ठीक है, साहित्य के क्षेत्र में। और इन्होंने ही झारखंड का नाम विदेशों में प्रसिद्ध कराया था। विदेशों में जाके उन्होंने बहुत बड़ी, बड़ा योगदान रहा है झारखंड के विकास के लिए। झारखंड का निर्माण आंदोलन में इनका भी बहुत बड़ा योगदान रहा है, ठीक है। तो ये जो रामदयाल मुंडा है, उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो वो कब कराया गया था, उसको कब मिला था? ऑप्शन देखेंगे हम लोग, उन्नीस सौ पंचानबे में, 2000 में, 2001 में या 2003 में। तो इसको कराया गया था, यह साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित कब किया गया था? तो इन्हें किया गया था 2000 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो आप सभी कोई जान गए हैं ये कौन है। तो ये जो बिरसा बिरसा बोलते हैं, रामदयाल मुंडा है, उसका जो जन्म है, उसका जन्म हुआ था 23 अगस्त 1939 को, ठीक है। तमाड़ में, आपका ये तमाड़ कहाँ पड़ता है? तमाड़ पड़ता है आपका रांची में, ठीक है। तमाड़ में हुआ था, ये बात को याद रखिएगा। इसका जन्म हुआ था 23 अगस्त 1939 में, और अगर इसका मृत्यु के बारे में पूछा जाता है तो वो हुआ था 30 सितंबर 2011 में, वो भी आपका रांची में ही उनकी मृत्यु हुई थी। और वे मृत्यु हुई थी कैंसर से पीड़ित थे, ठीक है। उन्होंने अपनी प्राइमरी जो एजुकेशन है वो आप वो लिए थे एक तमाड़ में ही एक मिशन स्कूल है अमसेल्ला, ठीक है, अमसेल्ला लुथरन, ये लुथरन कलीसिया से संबंधित था, लुथरन, ठीक है, लुथरन एक मिशन स्कूल था, वहाँ से उन्होंने अपनी शिक्षा ली। और सेकेंडरी स्कूल की जो शिक्षा ली उन्होंने खूंटी, ठीक है, खूंटी हाई स्कूल से उन्होंने अपनी सेकेंडरी स्कूल को शिक्षा को प्राप्त किया खूंटी हाई स्कूल से। फिर वे कॉलेज जो किए वो कॉलेज उन्होंने अपना कॉलेज शिक्षा प्राप्त किया, वो किया आपके रांची यूनिवर्सिटी से, ठीक है, ठीक है, इन बातों को आपको याद रखना है। फिर उन्होंने पीएचडी किया, ठीक है, पीएचडी किया जो वे गए, कहाँ गए? शिकागो, ठीक है, आप सभी कोई जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो ये आप लोगों को एक अच्छी नॉलेज मिल रहा है। शिकागो विश्वविद्यालय में उन्होंने अपनी पीएचडी को पूरा किया था। और कब किया था ये भी पूछा जा सकता है, तो आपको देना है जवाब 63 से 68 में उन्होंने अपना पीएचडी को पूरा किया था, ठीक है। और एक बात ये भी आप सबों को जानना है कि ये जो रामदयाल मुंडा है वो 1986 से लेके 88, 1988 तक आरयू के मतलब रांची यूनिवर्सिटी के क्या थे, कुलपति थे, ठीक है। इन बातों को आपको याद रखना है। कुलपति भी वे बन चुके हैं रांची विश्वविद्यालय के, ठीक है। तो इन बातों को आपको भी जानना बहुत आवश्यक है, इन बातों को रामदयाल मुंडा के बारे में, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बलदेव मुंडा की रचना है? बलदेव मुंडा की कौन सी रचना है ये पूछा गया है। चंगा दुरंग, मुंडारी हिस्ट्री, गोनोय हिसिर। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा बलदेव सिंह का जो रचना है वो है चंगा दुरंग, ठीक है, चंगा दुरंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन, और ये आखिरी क्वेश्चन है आज का, ये मुंडारी साहित्य का। मुंडारी पत्रिका आदिवासी सकम के संपादन किसने किया था या संपादक कौन थे, ये भी पूछा जा सकता है। संपादक कौन थे? बलदेव मुंडा, जगदीश त्रिगुनायत, जयपाल सिंह या सुखदेव मुंडा। तो ये जो आदिवासी सकम पत्रिका है, मुंडारी पत्रिका है, उसका संपादन किया था option number C Jaipal Singh Munda ने, ठीक है। और ये जयपाल सिंह मुंडा ने इसका प्रारंभ किया था। कब किया था? ये आदिवासी सकम पत्रिका का प्रारंभ किया गया था 1940 में, ठीक है। 1914 में इसका प्रकाशन किया गया था, ठीक है, प्रकाशन किया गया था। और यह एक क्या थी? साप्ताहिक पत्रिका थी, साप्ताहिक पत्रिका थी, ठीक है। उसके बाद इसके बारे में अगर हम जानते हैं तो ये जो पत्रिका है वो आपका पहला, पहला आदिवासी पत्रिका थी, ठीक है, ठीक है, पहला आदिवासी पत्रिका थी। और एक बात मैं बता दूं, ये जो पत्रिका है आदिवासी सकम पत्रिका, इसमें सिर्फ मुंडारी भाषा का प्रयोग नहीं किया गया है, मुंडारी का ही सिर्फ प्रयोग नहीं किया गया है, इसमें आपका हिंदी का भी किया गया है, इंग्लिश का भी किया गया है, नागपुरी का भी किया गया है, ठीक है, और भी कई भाषा का भी प्रयोग किया गया था इस पत्रिका में, ठीक है। और एक बात मैं बताते चलूँ, ये जो पत्रिका जो है आप लोग देख रहे हैं, ये पत्रिका एक जयपाल सिंह मुंडा ने एक पार्टी का निर्माण किया था, आप सभी को जानते हैं, झारखंड पार्टी, ठीक है। झारखंड पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 5 मार्च 1949 को ये पार्टी की स्थापना की गई थी। तो इसी पार्टी के लिए, पार्टी के द्वारा यह पत्रिका का प्रकाशन किया जाता था, पार्टी के ही द्वारा, ठीक है। तो इन बातों को आप सबों को याद रखना है, ठीक है। तो आज के सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। और ये आज हमने देखा मुंडारी साहित्य से संबंधित प्रश्न को। तो कल हम लोग देखेंगे खड़िया और हो जनजाति के साहित्य से संबंधित, क्योंकि दोनों छोटा छोटा है, इसलिए दोनों जनजाति के साहित्य को एक टॉपिक में शामिल करेंगे, ठीक है। तो आज के सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं और कल फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके समक्ष आते हैं। आप लोग घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, अच्छी शिक्षा मिली है, तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। आपके तरफ से गुरु दक्षिणा यही होगा, क्योंकि मैं जितने भी आपके समक्ष क्लास लेके आता हूँ सारे के सारे फ्री रहते हैं, कुछ भी पैसा नहीं लगता है, इसलिए आप लोग मुझे गुरु दक्षिणा के रूप में आप लोग वीडियो को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग अपने अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।